दोस्तों हम जो खाते हैं उसे पचाना भी जरूरी है भुजन को पचाने के लिए आपके आथों का सौस्थ रहना जरूरी है अगर आथों में कोई समस्या हो जाए तो फिर पाचन ही नहीं आपके पूरे स्वास्थे पर इसका प्रबाहू पड़ता है आतों में समस्या का पता आसानी से लगाये जा सकता है अगर आपको दिन में तीन बार से ज़्यादा शौच के लिए जाना पड़ता है या सब्ता में तीन बार से कम शौच जाते हैं तो आपको आतों की समस्या सुरू हो चुकी है जो दीरे दीरे गंभीर रूप ले सकती है आईए आपको बताते हैं आतों को स्वस्त रखने के आसान उपाए नमबर एक सैंधा नमक का प्रयोग करें नमक हमारी पाचन क्रिया में बहुत मैतुपूर्ण भूमिका निबाता है आतों के लिए नमक जरूरी है क्योंकि ये बैक्तिरिया को संतूलित करता है हाला कि साधे नमक से सैंधा नमक का प्रयोग आपके लिए फायदे मन्द है मगर सैंधा नमक में आयोडीन के मात्रा कम होती है इसलिए शरीर को अन्यस रोतों से आयोडी नमक के द्वारा प्रियाप्त आयोडीन लेते रहें नमबर दो मैगनेशम और पोटेशम वाले आहार खाएं आतों के लिए मैगनेशम और पोटेशम वाले आहारों का सेवन जरूर करें मैगनेशम साबुत अनाज, मचली, हरे पत्तेदार सबजियों और कुछ फलियों से मिल सकता है इसलिए इन्हें आहार में जरूर सामिल करें सबजियों और फलों के अलावा पोटेशम होल ग्रेन और दूद के उतपादनों में भी पाये जाता है मास, पॉल्ट्री के उतपादन और मचली वगेरा में भी पोटेशम की भरपूर मात्रा होती है पर अधिक मान साहारी आहार का सेवन करने से आपकी स्वास्थे को हाने पहुँच सकती है जिससे एसिट का इस्तर बढ़ सकता है और पोटेशम के इस्तर में कमी हो सकती है अन्या आहार जो पोटेशम से भरपूर हैं वो है केला, संत्रा, एप्रिकोट, एवोकाडो, स्ट्रॉवेरी, आलू, तमाटर, खीरा, गोभी, फूल गोभी, शिमला मिर्च, बैंगन, ब्रसल स्प्राउट, अजवाइन, पालक, ब्रॉकली, कुकुरमुत्ता, हल्दी, ट्य गुना और हलिबट मचली नमबर तीन दिन में प्रयाप्त पानी पीएं पानी हमारी शरीर के लिए जरूरी है, प्रयाप्त पानी पीने से शरीर में मौझूद गंदगी और टॉक्सिंस बाहर निकल जाते हैं अगर आप प्रयाप्त पानी नहीं पीते हैं तो लीवर और केड़नी पर जोर परता है इसके अलावा टॉक्सिंस के ज़्यादा इखटा हो जाने के कारण पत्री और केड़नी फैलियोर जैसी समस्याएं भी हो सकती है इसलिए दिन में कम से कम तीन से चार लीटर पानी जरूर पियें नमबर चार फाइबर वाले फूट्स जरूरी हैं आतों को स्वस्त रखने के लिए फाइबर यानि रेशेदार बोजन करना बहुत फायदेमन होता है बहुत अधिक तेल, मसाले और वसा वाले बोजन से दूर रहे ये कब्ज और अन्य पाचन समस्याओं को जन्म देती है इसलिए फाइबर युट्ट बोजन को अपने आहार में शामिल करें सबजियां, फल, अनाच, डाल और नट्स में मौजूद फाइबर आपकी आटों को ठीक परकार से कारे करने में मदद करता है अगर आपको मलतियाक के समय बहुत जोर लगाना पड़ता है फिर भी पेट साफ नहीं होता है तो आपको फाइबर वाले फूद से बहुत फाइदा मिलेगा प्रोबायोटिक्स वाले आहार खाएं प्रोबायोटिक्स वाले आहार आतों के लिए बहुत फाइदे मन्द होते हैं हमारी आत असंख्य बैक्टिरिया से भरी होती है इनमें से कुछ हमारे शरीर के लिए रोग का कारण भी हो सकते हैं और जो अच्छे होते हैं वे भूजन को पचाने का काम करते हैं तथा पाचन तंतर को संतुलित रखने का काम करते हैं प्रोबायोटिक भोजय पदातों के सेवन से आतों की कारे परनाली को शसक्त बनाया जा सकता है। इंफेक्शन से बचाव किया जा सकता है। प्रोबायोटिक मुख्यता डेरी प्रोडक्ट में होते हैं जैसे दूदुआ दही। इसके अलावा अचार और मुरब्बा में भी इनकी संख्या पाई जाती है।